बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी अच्छे हैं। तो आज हमने बनाया है Creamy Green Chicken। इसके लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम चिकन लिया। चिकन के पीस थोड़े से बड़े रखिए। साथ में अब हम इसे देख लेते हैं। एक हरा मसाला तैयार करते हैं, जिसके लिए हमने सात आठ हरी मिर्च ली है, पंद्रह काजू लिए। आप मिर्च कम खाना पसंद करते हैं तो कम कर सकते हैं। और इसके अलावा हमने यहाँ पर वन थर्ड कप पुदीना लिया है और आधा कप हरा धनिया लिया है। एक सौ ग्राम हमने दही लिया। इन सबको मिला के हमने अच्छा सा महीन पेस्ट बना लेना। ज़रूरत पड़े तो एक से दो टेबल स्पून पानी डालना और धनिया के डंठल ज़रूर लेना सॉफ्ट वाले, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो सबसे पहले इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो ये पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब हमने यहाँ पर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखी है और इसमें दो सर्विंग स्पून भर के हमने यहाँ पर तेल डाला है। इसमें दो हरी इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े डाले हैं, दो से तीन। ज़्यादा गरम मसाले नहीं डाले, खाने में मुँह में आते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं। यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के प्याज लेके हमने बारीक चॉप करके डाल दी है। इसे हल्का सा कलर चेंज होने तक हमने फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। तो ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुके हैं प्याज हमारे। अब गैस की फ्लेम स्लो कर देना है और इसमें डेढ़ टेबल स्पून फुल भर के लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल देना है। इसे भुनेंगे एक मिनट तक। तो गैस की फ्लेम मीडियम कर दी है। मसालों को अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी होता है, तो मसालों को ज़रूर अच्छे से भून लें आप। तो ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से भून गए हैं। अब हमने यहाँ पर ये चिकन को धो के साफ़ करके रखा है और बड़े पीस जितने भी हैं उनमें इस तरीके से कट लगा लें। तो ये इनको हम चिकन को इसमें डाल देते हैं और चिकन के साथ सिर्फ दो मिनट तक हम इसे पकाएंगे मसालों के साथ। तो गैस की फ्लेम मीडियम हाई है, नहीं आप मीडियम फ्लेम पे इसकी कुकिंग कर सकते हैं। अभी हमने इसमें अभी ही मसाले डालना, मसालों के साथ ही चिकन को पकाना है। तो बस हमने दो मिनट तक इसे अच्छे से मिक्स करके पका लिया है। अब हम यहाँ पर नमक डाल देंगे, अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल रहे हैं। हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर डाल देंगे। डेढ़ टीस्पून हम यहाँ पर धनिया पाउडर डाल रहे हैं। हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल रहे हैं और एक टीस्पून फुल भर के काली मिर्च का पाउडर डालें, या काली मिर्च आप उतनी डालें जितनी कि आप खाना पसंद करते हैं। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम कवर करके और सिर्फ पाँच मिनट तक इसे कुक करेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम और लो के बीच कर देंगे ताकि ये मसाले ज़्यादा जले नहीं। चिकन का अपना पानी रिलीज़ होगा हल्का सा, उसी के साथ ये कुकिंग हो जाएगी इसकी। तो ये देखिए ये मसाला हमारा बहुत अच्छे से पक चुका है। ये देखिए तेल ऊपर दिखने लगा है। अब हमने इसमें थोड़ा सा पानी डालना है। तो यहाँ पर वन थर्ड कप पानी डाला है हमने और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
फिर से हम इसे कवर करके छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। हम इसमें ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करेंगे। ये देखिए, चार पाँच मिनट हो चुकी है। और चिकन हमारा अच्छे से मसाले बहुत अच्छे से पक गए हैं, खुशबू आने लगी है और चिकन भी हल्का हल्का सा टेंडर होने लगा है। अब यहाँ पर हम डाल देते हैं टमाटर की प्यूरी। तो मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर लेके उनको पीस लिया है। टमाटर मीडियम साइज़ के हों तो तीन ले लीजिएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसे कवर कर देंगे। तो चिकन के गलने तक हम इसे कुक करेंगे, यानी कि ये एटी परसेंट तक कुक हो जाना चाहिए। अब यहाँ पर हमने जो हरा मसाला पीस के तैयार किया था वो डाल देंगे, जिसमें धनिया पुदीना, काजू है और हरी मिर्च है। इस सभी को डाल देंगे। तो काफ़ी अच्छा सा क्रीमी सा इसका टेक्सचर आता है और बहुत ही मज़े का बनता है। अब हमने जार में से थोड़ा सा पानी डाल के निकाल लिया है तो ये वन फोर कप के करीब पानी और डाल दिया है हमने। टोटल इसमें इतना ही पानी हमने डाला है। अब इसे कवर करके हम तब तक पकाएँगे जब तक कि चिकन हमारा फुल डन नहीं हो जाता है। तो यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। तो देखिए, हल्की सी तरी भी ऊपर दिखने लगी है और चिकन भी हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। ये देखिए, हम इसे चेक कर लेते हैं, काफ़ी गर्म है। अब यहाँ पर हमने ये दूध के ऊपर जो मलाई जम जाती है वो डालना है। आपके पास फ्रेश क्रीम हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने तीन टीस्पून फुल भर के डाल दिया है, एक टीस्पून कसूरी मेथी डाल दी है हमने यहाँ पर। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर इस तरीके की ये मोटी मिर्च ले ली है। आपके पास अगर मोटी वाली मिर्च नहीं है तो आप तीन से चार साबुत लाल, साबुत हरी मिर्च डाल दें। मैंने यहाँ पर तीन ये हरी मिर्च डाली मोटी वाली, इसे कट कर दिया है बीच में से। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी होती है और ये तीखा नहीं होती है। थोड़ा सा हम इसमें फूड कलर डाल रहे हैं, ये ऑप्शनल है, इससे कलर काफ़ी अच्छा दिखेगा, आप चाहें तो डालें और नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे।
अब हम इसे कवर कर देंगे सिर्फ दो तीन मिनट के लिए। और ये देखिए बन करके तैयार है। ऊपर से आप चाहें तो बटर डाल दीजिए, मैं इसमें थोड़ा सा बटर का यूज़ कर रही हूँ, ये भी ऑप्शनल है, लेकिन इससे टेस्ट अच्छा आता है, अगर डालेंगे तो अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये तैयार है, इसे करते हैं डिश आउट। तो इसे आप रोटी के साथ खाएं, चावल के साथ खाएं, पराठों के साथ खाएं, बहुत मज़े का लगता है। साथ में मैंने थोड़ा सा धनिया डाल दिया था और देखिए इसका टेक्सचर कितना बढ़िया आया है। तो आप भी बनाएं एक बार इस तरीके से, इंशाल्लाह बहुत ही अच्छा बनता है ये और आपका भी बहुत अच्छा बनेगा। और इंशाल्लाह मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। अपनी दुआओं में हमें ज़रूर याद रखा करें। तो मैंने इसे चावल और रोटी के साथ सर्व किया था, वो यकीन मानिए बहुत मज़े का लग रहा था। तो मैं इसे गार्निश कर देती हूँ हरे धनिया पत्ती के साथ और थोड़ा सा बटर के साथ। अल्लाह हाफिज़, बाय।